किया कल के बाद किसी की पिंकी पाई से कोई बात हुई थी समझ नहीं आ रहा है इतनी जरूरी क्या बात थी जो हमें इतनी जल्दी बुलाया सलेस्टिया ने अभी तक सूरज भी नहीं उगाया है उमीद है सब कुछ ठीक है अच्छा हुआ तुम यहां आ गए हमारे पास बेलकुल वक्त नहीं है संभल कर यह सब क्या है मेरी बहन मौड यहां आने वाली है और तुम सब मेरी रॉख कैंडिस टेस्ट करके बताओ हमें मदद करके खुशी होगी पिंकी पाई पर यह कैंडी को ज्यादा नहीं हो गई तुम्हारी लिए भी शायद मैंने थोड़ी ज्यादा ही कैंडीस बना ली एक यूरिफल दिल जो है स्ट्रॉंग भी शेरिंग कायनिस है एजी और माजिक से ही सिंद्य की मेरी धूर्ण तुम्हारी की यह धूस्ती है पकी पुनीस और कैंडीस खाएंगी मेरे दातों में दर्द हो रहा है मेरे ख्याल से इतना काफी है और क्या तुम्हारी पहन है और उसे तुम्हारी रॉक कैंडी पसंद आएगी और इतनी कैंडीस भी काफी होंगी वह यहां बस एक हफते के लिए ही तो आ रही है यह सिर्फ मौट के लिए नहीं है सिली मैं यह हम सब के लिए बना रही हूँ यह हिसा है एक बहुत ही जरूरी सूपर डूपर स्पेशल ट्रेडेशन का जो सिर्फ सब से करीबी और बेस फ्रेंसी शेयर कर सकते हैं हम साथ मिलकर बनाएंगे रॉक कैंडी नेकलेस यह तब से चलता आ रहा है जब मैं और मौर छोटे थे रॉक फार्म पर उसी ने मुझे पाई फामली रॉक कैंडी रेसिपी बनाना सिखाया था इसमें एक सीक्रिट इंग्रीडियन्ट है वो है रॉक्स और उसी ने मुझे सिखाया टुकडों को पिरोकर एक नेकलेस बनाते हैं बनने के बाद इसे आपस में बदल लेते हैं मॉड और में तबसे नेकलेस बदल रहे हैं जबसे मैं पॉनिवल आई हूँ यह सबूत है कि हम हमीशा बेस फ्रेंड्स रहेंगे ओ बहुत ही अच्छी परमपरा है एक मिनेट वो सीक्रिट इंग्रीडियन्ट एक रॉक है हाँ पर यह खास तरह की रॉक्स है जिनने मॉड ने ढूंडा है ओ यह किस तरह की रॉक्स है वह मैं तुम्हें नहीं बता सकती सिली यह एक सीक्रिट है अब जब मॉड रॉक साइंस में अपनी रॉक ट्रीट की डिग्री लेने जा रही है यह आखनी मुका होगा जब हम एक दूसरे को यह दे पाएंगे मैं तुम सबको उससे मिलवाना चाहती हूं मैं जानती हूं कि मेरी बेस्ट पोनिवल फ्रेंडस और मेरी बेस्ट सिस्टर फ्रेंड मिलकर बेस्टेस फ्रेंडस बना सकते हैं उसे फैशन के जरिये खुद को एक्सप्रेस करना पसंद है और वो बहुत स्मार्ट है उसे पढ उसे चिंता हो रही होगी मुझे जाना होगा मौन को शायद बहुत धुक लगी है आज तक ऐसा कोई नहीं मिला जिसे ग्राने स्मित के आपल स्पाइस मफित्स पसंद आये हो इससे कुछ नहीं होगा मुझे पहनने के लिए कुछ भी अच्छा नहीं मिल रहा वो ध्यान नहीं देंगी कि किसने क्या पहना है इतने क्या बड़ी बात हो गई बड़ी बात? ये है कि मौट को ये दिखाना बेहत मुश्किल होगा कि पोरे वलभी फैशन की मामले में किसी से कम नहीं है अगर यहां की सबसे फैशन फ़रवर्ट पोनी ही अपनी हाट को गिरने से नहीं समाल पा रही मुझे लगता हम सभी मौट के आने को लेकर थोड़े से नर्वस है वो पेंकी बाई की बेहन है और जाहरा पेंकी चाती कि हम उसके भी अच्छे दोस बने और हम सब मौट के साथ पैट कर वो रॉक कैंडी नेकलेस बनाए यह बहुत जरूरी है मुझे यकीन है कि सब कुछ थी हम आ गए मौट कहां है वो आ रही है तुम्हे पूरा यकीन है वो मेरी तरह तेज नहीं है मेरी कमी को उसके साथ छोड़ा है अगर वो रास्ता भटक जाए क्या वो हिल भी रही है हम यहां पर है मौट हां सेडिमेंटरी हां यह एक सेडिमेंटरी रॉक है यह तो वागई बहुत अची बात है है ना गोल्स हमें अच्छा लगा कि अपनी बड़ी टृप पर जाने से पहले तुम हम से मिल ले आई पिंकी पाई ने हमें तुम्हारे बारे में बहुत कुछ बताया है मैं ट्वालाइट हूं यहें आपल जाग फ्लदशाइ रेंबो डाश और राड़टी हम सब तुमसे मिलकर पहत खश हम सब बहुत मज़े करेंगे पिंकी ने बताया तुम्हें मेरी तरह फैशन पसंद है मुझे अपने वाडरोब के जरीए खुद को जाहिर करना पसंद है और तुमने यह जो प्यारी फ्रॉग पहनी है यह क्या कह रही है यह बात नहीं कर सकती यह एक ड्रेस है यह बिल्कुल मेरा मतलब था कि मैं कह रही थी वो यह तो यह है विनोना और वो है आवलशुस, टैंग, ओपल और एंजल पिंकी पाय ने बताया कि तुम्हारे पास बेक पैथ है वो मेरी जेम में है तो तुम्हारे पास एक पॉकिट पैथ है जैसे की छोटा सच्चुहा या फिर बेबी बॉर्ड या ट्रेंट बटरफ्लाइ ये एक रॉक है इसका नाम है बोल्डर ये आज तक का सबसे बेस्ट सबसे शांदार बंसेदार हफता होने वाला है मैं हम सब के बेस्टेस्ट फ्रेंट्स बनने का इंतिजार नहीं कर पा रही मॉड क्या तुम ग्रैनी स्मिट के मशूर एपल स्पाइस मॉफिन स्ट्राइग करना चाहोगी वह ये क्रंची है मॉट सही क्या रही है ये क्रंची है याम तो पिक के पाइने बता तुमें खेलना पसंद है बोल्डर और मैं अकसर एक गेम खेलते हैं जिसका नाम है कैमोफ्लैज ये बिल्कुल हाइडन सीक जैसा है पर उससे कहीं जादा मजेदार बहुत अच्छे मिला काश मैं बॉल्डर के साथ थोड़ा और वक्त बता पाती क्योंकि मुझे तो ये भी याद नहीं कि वो दिखता कैसा है ये तो भूसे के धेर में से कंकर ढूनने जैसा है शायद तुम्हारा मतलब है कंकरों के धेर में तुम्हे इसे और मुश्किल बनाने की कोई जरुरत नहीं मैं हार मानती हूं ये नामम्किन है हमने खेलना बन कर दिया तो मौड को बुरा लगेगा इसके लावा जरा देखो पिंकी भाय को कितना मजा आ रहा है क्या ये वो है बस थोड़ी देर, ओके अच्छा ठीक है मिल गया वो कहा छपा था वो मेरी जेब के अंदर छपा था कवार मैं बीच में नहीं बोला जाती पर अब हमें नन्हे जान्वरों को घर ले चलना चाहिए काफी देर हो चुकी है मॉड और मुझे भी चलना चाहिए मैं चाहती हूँ कि वो रॉक एंडी को टेस करी जिने हम इस्तिमाल करने वाले हैं बेस्ट फ्रेंड नेकलिसेज में ओ येस वो वाकई बहुत अलग है जैसा कि मैंने नहीं सोचा था हमने पूरा दिन मिट्टी चानने में बिता दिया और वो उसकी जेब में था यकीन नहीं होता जरा ये भी तो देखो बोल्टर कितना स्वीट था वो एक रॉक था कम ओन गर्ल्स मुझे लगता है मॉड हम सबसे मिलकर थोड़ा नर्वस हो रही है हो सकता है वो थोड़ा अजीब बरताब इसलिए कर रही हो क्योंकि वो शर्मीली है बिल्कुल हम सबसे एक साथ मिलना उसके लिए थोड़ा ज्यादा हो गया है खास करके तब जब हम सब इतनी अच्छी दोस्त हैं हाँ शायद कैसा रहेगा अगर हम सब एक एक करके उसके साथ थोड़ा सा वक्त पिताएं और उसे जानने की कोशिश करें फिर बहुत जल्ड हम उसके साथ मुलकर वह बेस्ट फ्रेंस नेकलेसे बना रहे होंगे तो हम कहां से शुरू करें मैंने कुछ फैब्रिक्स चुने हैं जो शानदार रहेंगे जोइस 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 बेश्च अगर तुम्हें कुछ पसंद नहीं है तो मैं खुशी से सजेस्ट करूंगी कि मुझे ये वाला पसंद है माई गॉड पिंकी भाई ने हमें बताए नहीं कि तुम्हें अच्छा मजा कर लेती हो कि या मतलब है तुम्हारा ओ वेल यह तो बस मेरे ख्याल से एक डिश टावल है अब पर यह शायद तुम्हारी रंग के साथ बहुत अच्छा लगेगा मुझे यकीन है मैं इस पर अपना जादू दिखाकर इससे कुछ अच्छा बना सकती हूँ रारिटी और मेरी बहन साथ मिलकर कुछ बहुत अच्छा डिशाइन कर रहे है आज का दिन कितना शांदार है सच में शायद मैं इन सब से कुछ ऐसा बना सकती हूँ जो तुम्हें पसंद आए नो थैंक्स एक काफी है MOD कितने अच्छे सकाफ्स बनाती है ना? guar हेलो थैं हंमिंगवे तुम्से मिलकर मुझे बहुत खुशी हूँ वो क्या कह रहा है वो कह रहा है हेलो और उसरी भी हमसे मिलकर खुशी हूई कstäश मैं भी हंमिंगवार्त की भाषा बोल पाती हम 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 ह यह मकडियां सिर्फ पोनी विल में रहती है और बेशक के थोड़ी दरावनी है पर यह सुईट है और बागी कीडों को दूर रखने में मदद करती है मैं उस रॉक को देख रही थी तुम्हारा फिर से शुक्रिया फ्लेटुशाय सोचती रहना कि अपनी बेस्ट फ्रेंड निकलेस में तुम कौन सा फ्लीवर लगाने वाली हो ऑगाश पता नहीं हम दोस्त बनी भी है या नहीं मौड पूरी किता भी कीडा है उसे कविताए बहुत पसंद है मेरे पास बहुत सारी कविताए है क्या तुमने क्विल और इंक कविता पढ़ी है या फिर फ्लॉरिश प्रोज की मुझे अपनी कविताए पढ़ना पसंद है मैं जरूर कुछ सनना चाहूंगी रॉक तुम एक रॉक हो ग्रे तुम ग्रे हो रॉक की तरह जो कि तुम हो रॉक मैंने ऐसी हजारों लिखी है ये कितनी होश्यार है अगली वाली भी रॉक्स के बारे में ही है ये सब ही रॉक्स के बारे में है रॉक्स, ये सम मेरे रॉक्स है, सेडिमेंट्स, मुझे बना देते हैं सेंटिमेंटल, स्मूथ और राउंड, मैं सोती हूँ अन्दर ग्राउंड, ब्राउन की शेट्स और ग्रे साथ में लेके क्या तुमने साइडर के लिए एपिल्स छील लिये है मॉड्ड? मेरे ख्याल से एक हो गया है, हाँ, मुझे तुम्हारा तरीका काफे दिल्चस्प लगा, मैं एक और शील दूँ, नहीं मेरे मतलब, नहीं, मेरे ख्याल से इतने एपिल्स तो काफी होंगे, क्यों इसे टीस्ट कर सकते हैं? जरूर क्यों नहीं, वाँ, ये आश्लक का सबसे बे तुम्हारा क्या ख्याल है, मौड? इसका टेस्ट बिलकुल एपिल जैसा है, मैंने कहा था नहीं, बहुत साफ दिल की है, बिलकुल तुम्हारी तरह, हाँ, बिलकुल चुडवा बेहनों की तरह, हाँ, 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 यह तो शाम्दार था वाउ तुमने वो कैसे किया मैंने उस भेगा तो फिर शायद तुम जीती हो मॉड मुझे कोई शौक नहीं है जीतने का ग्रेग तुम यहां हो मॉड रॉक्स देखने गई है तो यह बिल्कुल सही वक्त है सारा इंतिजाम करने का हमारे बेस्ट फ्रेंड रॉक कैंडी नेकलेस के लिए क्या हुआ वेल, मुझे लगता है कि ये सही वक नहीं है बेस्ट फ्रेंड रॉक कैंडी नेक्लिस बनाने का क्यों नहीं? वेल, डार्लिंग, दिखो तुम बहुत अच्छी हो कि तुमने अपनी परबरा हमारे साथ शेयर की लेकिन लेकिन क्या? सच ये है कि हम सब मौट से दोस्ती करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं पर वेल, शायद कुछ पोनी बाकियों से थोड़ा हट कर होती हैं हमें ये सही नहीं लगेगा अगर हम कुछ ऐसा बनाएं जो बेस्ट फ्रेंड के लिए हो जबकि हम बेस्ट फ्रेंड नहों अगर किसी पोनी को मेरी ज़रुद हो तो मैं यहां अंदर यह सुच रही होंगी कि सौ किलो रॉक कैंडी का क्या करना है अगर लग रहा है बहुत बुरा शायद हमें मौर के दोस्त बनने का नाटक कर लेना चाहिए था अगर हमने पिंकी पाई को सच नहीं बताया होता कि हम उसके बेस्ट फ्रेंड नहीं बन पाए तो शायद मौट उसे बता देती शायद पर केसे पता वो पोनी एक ऐसी पहेली है जिसका रास एगनियस में चुपा हुआ है तुम्हारा मतलब उसके मन में चुपा है नहीं मेरा मतलब एकमी ऐसी था वो एक तरह का पत्थर होता है जैस करो मुझे किसने बताया मैंने कैसा तरीका खोज लिया है जिससे सब पोनीज करीब आज आएंगी मैंने इसका नाम रखा है पिंकी रेंबो रारी ट्वाइ अपल फ्लॉटर मॉट फॉन टाइम इसमें वो हर आक्टिविटी है जो तुम सब पोनीज को बेहत पसंद है और जिसे हम सब साथ मिलकर इंजॉय कर सकते हैं और जिसे मेरी सारी बेस्टेस फ्रेंड्स साथ मिलकर बेस्टेस फ्रेंड्स बन जाएंगे तुम्हें इनकी जरूत पड़ेगी जैसा कि मैंने कहा हां बहतर होगा कि मैं तुम्हें ये करके दिखाऊ ये देखो अपलसास टैनल अपल जाग के लिए खुबसूरत चंकी लावाला रारिटी के लिए ट्वालेट के लिए रीडिंग मटीरियल क्रीटर टाइम फ्लदिश आई के लिए कपकेक्स मेरे लिए और रीनबुड़ाश के लिए एक रीस पिंकी पाई वो क्या है एक रॉक स्लाइड और क्या मॉट के लिए पहले इस पर चड़ो और फिर स्लाइड करो मुझे ये कुछ ठीक नहीं लग रहा अरे नहीं जो गुटनेस संभलतर बचाओ बचाओ पाँ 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 क्या कैसे क्या पिंकी भाई तुम क्या सोच रही थी मेरे ख्याल से कुछ भी नहीं मैं जानती हूँ तुम्हारे लिए ये कितना जरूरी है कि तुम्हारे दोस्त मेरे दोस्त बन जाए पर मुझे नहीं लगता कि ऐसा हो सकता है मेरे ख्याल से बहतर होगा कि मैं वापस रॉक फार्म चली जाओं और बाकी का हफता वहीं गुजारू तुम सबसे मिलकर अच्छा लगा मुझे ये जानकर खुशी हुई कि पिंकी पाइक इतने अच्छे दोस्त है पर हमने अपनी रॉक कैंडी नेकलस इस तो बनाए ही नहीं रुको मॉड मैं तुम्हारे साथ आती हूँ यकीन नहीं हो रहा मॉड इतनी जल्दी वापस जा रही है मुझे यकीन नहीं होता कि उस बेकार आप्सिकल कोर्स में हम पिंकी पाइको खोने से बच गए अच्छा हुआ मॉड सही वक्त पर उस तक पहुँच गई तुमने देखा वो कितनी तेजी से पहुची थी कुछ ऐसाचो इस लाइक हो कि हम सब सात्मुल का सूपर डूपर स्पेशल परंपरा में हिस्सा ले सकते हैं जो सिफ बेस्टेस फ्रेंज के लिए है मेरे साथ आने के लिए शुक्रिया पता नहीं अपनी रॉक रिसर्ज ट्रिप से में कब वापस आऊंगी मुझे खुशी है कि जाने से पहले तुम्हारे साथ वक्त बिता पाई मुझे भी? और मैं माफ़े चाहती हूं कि मैंने सब पोनीस पर इतना दबाव डाला मैं बस चाहती थी कि मेरे दोस्तों को मेरी प्यारी बेहन को अच्छे से जानने का मोका मिले तुम सब यहां क्या कर रहे हो पिंकी पाई हमें माण कर दो कि हम मौड के साथ दोस्ती नहीं कर पाए और तुम्हारे दिल कौ ठेश पहुँची और मौड पिंकी पाई को और दुख ना पहुँचे इसलिए तुम पॉनी विल छोड़ कर चा रही हो हम सब ने देखा कि तुम्हें पिंकी पाई की कितनी फिकर है, फिर्स होफ पिंकी पाई की खुशी हमारे लिए भी उतनी जरूरी है चितनी तुम्हारे लिए हम माफ़े चाहते हैं कि हमने ये पहले नहीं देखा वो चीज जो हम सब जानते हों जिसके वज़े से हमारे बीचे खास रिष्टा है वो ये बात है कि हम सब पिंकी से बहुत प्यार करते हैं और रहने भी दो और अगर मुझसे पूछो तो ये तो बहुत ही अच्छी बात है तुम्हारा क्या खयाल है मॉड? जरूर क्या हुआ? सॉरी डार्लिंग हम सब को लगा था कि वो ये बात सुनकर थोड़ा ज़ादा खुश होगी क्या तुम मजाब कर रही हो? मैंने अपनी पूरी जिंदिगी में इसे इतना खुश कभी नहीं देखा पता नहीं तुम सब ने ये देखा कि नहीं कि मैं किसी चीज के बारे में खुशी जाहिर नहीं करती जैसा कि मेरी बेहन करती है हमने देखा और हमें उससे कोई फर्क नहीं पड़ता हाँ, बेकल मौड, हम तुमें कुछ देना चाहते हैं जो तुम अपने साथ लेकर जाओ ताकि तुम पॉनी विल के अपनी दोस्तों को हमेशा याद रखो थांक यू जानी से पहले सारी आंडी मत खा जाना क्या ये वो नेकलिस हैं जो पिंकी पाई ने तुम्हें भेजी थी? तुमने इन में से एक भी नहीं खाई? मुझे कैंडी पसंद नहीं पर मैं पिंकी पाई से बहुत प्यार करती हूं क्यों हाँ तुम्हाँ क्यों हाँ और झाल दो जो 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 नी इसथ बजसे बेदाने के अई आरी बस्टेश कर दो दो